हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप लोग केवल कक्षा दसवीं पास हैं और इंडिया पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग को ज्वाइन करके Postman MTS और मेल गार्ड के पदों पर सरकारी नौकरी पाने का सपना रखते हैं तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप सभी के बहुत सारे कमेंट, मेल और मैसेजेस आए हुए हैं जिनका जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से आने वाली बम्पर भर्तियों के बारे में जो कि Postman MTS और मेल गार्ड के पदों पर होने वाली है। लगभग कह सकते हैं एक लाख से भी ज़्यादा पदों पर ये भर्तियां आने वाली हैं। इनको लेकर लेटेस्ट में क्या अपडेट है, पुराना क्या अपडेट था जिसकी वजह से हम लोगों ने सोचा कि ये वैकेंसी आपको जल्दी ही देखने को मिलेंगी। कंप्लीट जानकारी आपके साथ में शेयर करेंगे। कौन-कौन आवेदन कर सकता है, क्या सैलरी होती है, क्या एज लिमिट रहती है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, इसके साथ आपको ए टू जेड जानकारी जो भी रिलेटेड है इस वैकेंसी से आपको यहाँ पर मिलने वाली है। बस उसके लिए आपको इस वीडियो को आखिरी तक देखना होगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और अगर हो सके तो आगे आने वाली इंडिया पोस्ट ऑफिस से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करिएगा। दोस्तों, जो हमारे चैनल के साथ में कनेक्टेड हैं उनको ये जानकारी होगी कि इंडिया पोस्ट ऑफिस की इस वैकेंसी के लिए दो अलग-अलग नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुके हैं। दोनों ड्रॉप नोटिफिकेशन है। एक Notification MTS यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर है और दूसरा नोटिफिकेशन Postman और मेल गार्ड के लिए है। यह नोटिफिकेशन 2022 और 23 में जारी किए गए थे और हमको लगा था कि कम से कम 2022 में और 23 में ये भर्तियाँ नहीं आई और पिछले चार से पाँच सालों से ये भर्तियां नहीं आई फ्रेशर कैंडिडेट के लिए, तो अब जाकर 2024 में ये वैकेंसी आएंगी। और कुछ अपडेट और न्यूज ऐसी निकल के आ रही थी कि इलेक्शन से पहले Postman, मेल गार्ड और एमटीएस के पद भरे जाएंगे और यहाँ तक कि पोस्ट ऑफिस बिल के अंदर भी इसका जिक्र किया गया था कि इस वैकेंसी को लाया जा रहा। लेकिन अभी तक हमको ये पता था कि gds की वैकेंसी आने के 10 से 15 दिन के बाद इन भर्तियों को जो है तो लाया जाएगा, लेकिन अभी तक हमारे पास तो gds की वैकेंसी नहीं आई। जिसको भी gds के बारे में लेटेस्ट अपडेट नहीं मिला हो, कल की वीडियो जाके देखिएगा। gds की अपकमिंग जो वैकेंसी है चालीस हज़ार पदों पर, उसको लेकर जो भी अपडेट है मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है। अभी हम मुद्दे पर आते हैं, इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। देखें, नोटिफिकेशन पहले ही आ चुके हैं और अभी इलेक्शन से पहले वैकेंसी आएगी कि नहीं इसके बारे में आपको जानना है। देखें, नए नोटिफिकेशन कुछ तो आ रहे हैं, आचार संहिता लागू है, लेकिन कुछ नोटिफिकेशन अभी भी जारी किए जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले आपका gds यानी ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर ही भर्तियां आएंगी। इस नोटिफिकेशन को हम दिखाएंगे क्या अपडेट है, और उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, बस आपको वीडियो में आखिरी तक जरूर से बने रहना है।
आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम कौन सी वैकेंसी के बारे में बात कर रहे हैं। अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर पिछली बार दो अलग अलग ड्रॉप नोटिफिकेशन आउट हुए थे Postman, मेल गार्ड और एमटीएस के पदों के ऊपर। यहाँ पर देखिए अप्रैल का अपडेट बता रहे हैं, अप्रैल महीना आ चुका है। हमने सोचा था कि जनवरी के अंदर ये वैकेंसियाँ आएंगी और कम से कम जनवरी नहीं तो फिर फरवरी, फरवरी नहीं तो फिर मार्च, और अब तक तो अप्रैल भी आ चुका है। इसके बाद यहाँ पर देखिए Postman और मेल गार्ड के साथ एमटीएस की पोस्टें आपको मिलेंगी। इनकी सैलरी काफ़ी अच्छी होती है। आगे हम ओपन करके नोटिफिकेशन आपको दिखाएंगे। 18 से लेकर 32 और 33 साल तक कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। और अगर इन भर्तियों की बात करें आखिरी डेट की, तो हम लोग अभी भी ये उम्मीद लगाएं कि 31 मई तक आपको आवेदन करने का मौका मिलेगा। अगर हमारे द्वारा जो प्रेडिक्ट की जा रही एक्सपेक्टेड डेट उस पर नोटिफिकेशन आ जाता है, उसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट और नोटिफिकेशन को ओपन करना होगा। तो दोस्तों जिन्होंने भी नोटिफिकेशन नहीं देखा है उनके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। सबसे पहला काम करिएगा व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिएगा ताकि आपको आगे भी अपडेट्स मिलते रहें। इसके साथ हो सके तो व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन करें। देख सकते हैं इंडिया पोस्टल सर्कल की तरफ से रिक्रूटमेंट है 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए गूगल पर जाकर टाइप करेंगे W W W dot Nokari Khabar dot com, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं तो देखिए जो एप्लीकेशन स्टार्ट होने की एक्सपेक्टेड डेट हम लोग सोच रहे हैं वो अप्रैल फोर्थ वीक की है, यानी कि अप्रैल के आखिरी में चौथे हफ्ते में किसी भी डेट तक इसके लिए आवेदन शुरू हो सकते हैं और मई के आखिरी हफ्ते तक आवेदन चलेंगे। पूरे एक महीने का समय आपको मिलेगा। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी GDS की तरह ही होती है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 100 और एससी एसटी पीएच कैटेगरी के कैंडिडेट बिल्कुल फ्री में आवेदन कर सकते हैं। नॉर्मल जो आपकी उम्र है वो Postman और मेल गार्ड के लिए 18 से 27 साल की रखी जाती है और जो एमटीएस की post है उसके लिए 18 से 25 साल की एज रखी जाती है। साथ में आपको गवर्नमेंट की तरफ से एज में रिलैक्सेशन भी मिलता है। देखिए पुराने दो साल पहले जो नोटिफिकेशन आए हुए हैं उनके अंदर अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्तियां थी और इसमें हम बताते हैं कौन सी post के लिए कितनी वैकेंसी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Postman के लिए उनसठ हज़ार निन्यानवे, मेल गार्ड के लिए एक हज़ार चार सौ पैंतालीस और मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों पर ये भर्तियाँ थी। आपको ये भी बता दें ये भर्तियाँ दो साल पुरानी हैं। अब तक इनकी सीटों की संख्या एक दशमलव तीन लाख यानी कि एक लाख तीस हज़ार से भी ज़्यादा हो गई होंगी। तो नई जब भर्तियां आएंगी वो एक लाख तीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर आएंगी, लेकिन वो एक्सपेक्टेड है, कोई भी प्रूफ नहीं है, इसीलिए अभी हम उन्हें उसको ऐड नहीं किया है। दसवीं बारहवीं पास है तो आवेदन करेंगे, कैसे आपको बता देते हैं। दसवीं पास है तो एमटीएस के लिए आवेदन कर पाएंगे और बारहवीं पास है तो Postman और मेल गार्ड के लिए भी आवेदन कर पाएंगे। दसवीं पास है तो भी Postman और मेल गार्ड के लिए आवेदन कर पाएंगे, लेकिन केवल वो कैंडिडेट जो ऑलरेडी GDS के पदों पर नौकरी कर रहे हैं। ये सभी ऑल इंडिया लेवल की जॉब्स रहेंगी, मेल और फीमेल दोनों इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो आज की नई सरकारी नौकरियों के ऐड कर दिया गया है, जिनके लिए आवेदन ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर आना है, क्लिक here के बटन पर क्लिक करना है और जानकारी को देखना है। हम सैलरी की बात करते हैं, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक की सैलरी आपको मिलती है, जो कि आगे नोटिफिकेशन में दिखाएंगे। देखिए अभी तक इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहा है, आज से पहले कभी भी Postman और मेल गार्ड और MTS के लिए मेरिट नहीं बनाई गई। पहले उसका एग्ज़ाम हुआ है, उसके बाद ही उसकी मेरिट बनी है। डायरेक्ट मेरिट कभी भी नहीं बनी है, जैसे कि GDS की वैकेंसी में बनता है। इस बार क्या बदलाव होता है देखते हैं। उससे पहले यहाँ पर आपको दो लिंक मिलेंगे, एक MTS vacancy का और एक Postman की वैकेंसी का। हम इसको एक बार डाउनलोड करके चेक करते हैं। पहले हम Postman की वैकेंसीज की बात करते हैं। देखिए government of India, ministry of communication, department of post की तरफ से 2022 के अंदर ये ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आया, जहां हमको बताया गया डिपार्टमेंट ऑफ post, Postman और मेल गार्ड रिक्रूटमेंट और रूल के रिकॉर्डिंग ये नोटिफिकेशन आउट किया गया। यहां से आप लोग नीचे आते हैं, स्क्रॉल करेंगे तो आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी। दूसरे तीसरे नंबर पेज यहाँ पे शेड्यूल आप लोग देख सकते हैं। Postman यहाँ पे हमको बताया गया था उनसठ हज़ार निन्यानवे पोस्टें 2022 के अंदर खाली थी और ग्रुप सी की पोस्टें हैं इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये की सैलरी है। अठारह से सत्ताईस साल की उम्र है, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। लेकिन जो ऑलरेडी ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर काम कर रहे हैं, अगर वो टेंथ पास है तो भी आवेदन कर सकते हैं। कंप्यूटर का नॉलेज आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास साइकिलिंग का नॉलेज होना चाहिए और यहाँ पर आपको लोकल लैंग्वेज का नॉलेज भी होना चाहिए। सेम ऐसी ही दूसरी यहाँ पे वैकेंसी है जो कि है मेल गार्ड के पदों पर। यहाँ से आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो देख सकते हैं मेल गार्ड की पोस्ट है चौदह सौ पैंतालीस दो हज़ार बाईस में यहाँ पे खाली थी पोस्टें। ग्रुप सी के अंदर इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये की सैलरी है। सेम सारी चीज़ें, अठारह से सत्ताईस साल की उम्र, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। GDS के पदों पर काम करने वाले दसवीं पास वाले भी आवेदन करेंगे और knowledge of working on computer यानी कंप्यूटर में काम करने का नॉलेज होना चाहिए। देखिए जो GDS की पोस्ट पे काम कर रहे हैं उनके लिए प्रमोशनल वैकेंसी होती है, यानी वो GDS से Postman, MTS या मेल गार्ड बन सकते हैं। इसीलिए अगर वो टेंथ पास हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक दूसरा नोटिफिकेशन भी है जो कि MTS की पोस्ट पर है, उसको भी ओपन करते हैं। तो इसको भी आप लोग देख सकते हैं। Government of India, ministry of communication, department of post की तरफ से 2022 के अंदर ही ये ड्राफ्ट नोटिफिकेशन भी ऐड किया गया और इसको कहा गया था department of post MTS recruitment rule 2022। इसमें भी अगर आप नीचे आएंगे तो देखेंगे जो हमने वैकेंसियों की जानकारी दी है वो यहाँ पे ऐड है शेड्यूल के अंदर। मल्टीटास्किंग स्टाफ सैंतीस हज़ार पाँच उनतालीस पोस्टें थी 2022 के अंदर, अब ये बढ़ के कम से कम 45 से पचास हज़ार के बीच हो गई होंगी। ग्रुप सी की पोस्टें थी, लेवल एक की सैलरी है। टेंथ पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे और जो ऑलरेडी GDS या फिर कैजुअल लेबरर की पोस्ट पे काम कर रहे हैं उनके लिए कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए और 18 से 25 तक के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ऐसे यहाँ पे कंप्लीट जानकारी दी गई है। दोनों नोटिफिकेशन का लिंक यहाँ पे आपको मिल जाता है, बस आपको एक बार क्लिक करके जानकारी को देखना है। उम्मीद यही कर रहे हैं कि इस महीने के आखिरी तक आपके फॉर्म भरे जाने शुरू हो जाए, नोटिफिकेशन आ जाए। बाकी आगे क्या होता है, जो भी अपडेट होगा आपको जानकारी दी जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी।